हेलो, कैसे हैं आप? Welcome back to Anulekha kitchen recipe. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जन्माष्टमी का बहुत ही ख़ास प्रसाद, जिसे हम कहते हैं atte ki panjiri, जो कृष्ण भगवान को बहुत ही ज़्यादा प्रिय है। तो चलते हैं इसे हम कैसे बनाएं। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। इस कढ़ाई पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच घी जो मेल्ट हो रहा है। देखिए, इसे मेल्ट होने देंगे धीरे धीरे। और अब इसमें हम डाल देंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो पहले मैंने इसमें लिया है मखाना। अब मखाने को हम अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे और इसके बाद हम ये देखिए, अब मखाना हो चुका है। तो इसके बाद हम दूसरे ड्राई फ्रूट, जैसे मैंने यहाँ पर काजू लिया है और कुछ लिए हैं मैंने बादाम। अब इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे हम। तो धीरे धीरे हमें धीमी आंच में इसे रोस्ट करना है। और यहाँ देखिए बढ़िया सा कलर आने लगा है इसमें। और इसमें हम ऐड कर देंगे अब किशमिश। तो थोड़ा सा मैंने इसमें किशमिश लिया है और इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब तक किशमिश थोड़ा सा फूल ना जाए तब तक आपको इसे रोस्ट करना है। तो बढ़िया सा ये देखिए बढ़िया सा कलर आ गया है इसमें अब, और खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है। अब इसे धीरे धीरे मध्यम आंच में बिल्कुल इसे रोस्ट करना है। बहुत ही गैस का फ्लेम धीरे रखिएगा। अब ये देखिए लगभग हो चुका है यहाँ पर। तो ये देखिए बढ़िया सा कलर आ गया है इसमें, इसका मॉइस्चर हट गया है, बहुत क्रंची हो गया है ये अब, इसीलिए हम इसे थोड़ा सा रोस्ट करते हैं। अब ये देखिए बढ़िया सा हो गया है। ये देखिए अब इसे मैं एक बर्तन पर निकाल लूँगी। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्टेप में। उसी बर्तन पे मैंने दो बड़े चम्मच घी लिए हैं। घी बहुत इम्पोर्टेंट होता है atte ki panjiri में, क्योंकि घी से बहुत ज़्यादा खुशबू अच्छी आती है और घी जब आटे को घी में अच्छा सुनहरा होने तक हमें इसे सेकना है, जिससे कि हमारी पंजीरी का टेस्ट बहुत अच्छा है। तो आटे के अकॉर्डिंग ही आपको घी लेना है। यहाँ पर मैंने देखिए छना हुआ साफ़ आटा लिया है, लगभग एक प्लेट ले लिया है और इसे हम अच्छे से धीरे धीरे धीमी आंच में इसे हम सेकेंगे। तो आटे को बहुत ही धीमी आंच में सेकना है। सब थोड़ा सा atte ki panjiri में टाइम यहीं पर लगता है कि हमें आटे को बहुत धीमी आंच में धीरे धीरे सेकना है, अदरवाइज़ नहीं तो ये कच्चे रह जाएंगे। तो ये देखिए बढ़िया सा हो गया है। मैंने यहाँ थोड़ा सा वीडियो फास्ट किया है, इसीलिए आपको ऐसा लग रहा है, ताकि आटे अच्छा से भून जाए। बाकी आपको पाँच से दस मिनट आटा भूनने में लगता है इसमें। तो ये देखिए बढ़िया सा कलर आना स्टार्ट हो गया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी जो हमारे कार्डमन्स पाउडर, माने जो इलायची का पाउडर है वो ऐड किया है, और सूखे हुए नारियल को मैंने क्रश करके रखा था उसे मैंने यहाँ पर डाला है। तो ये देखिए बढ़िया सा हम इसे मिला देंगे, बहुत बढ़िया सी खुशबू आ रही है। और ये देखिए बढ़िया सा सुनहरा कलर हो गया है आटे का। तो तब तक आपको आटे को भूनना है। और अब मैं इसमें रोस्ट किए हुए जो ड्राई फ्रूट्स मैंने रखे थे वो इससे मैं ऐड कर दूँगी। तो बढ़िया सा देखिए ड्राई फ्रूट्स भी इसमें ऐड हो गया है। अच्छे से हम ड्राई फ्रूट्स को पूरे आटे पे अच्छे से मिला देंगे।
तो ये देखिए, बढ़िया सा atte ki panjiri अब हमारी रेडी हो गई है। अब मैं इसमें डाल दूँगी शक्कर। शक्कर पिसी हुई भी आप ले सकते हो। अब यहाँ पर मैंने खड़ी शक्कर ली है और यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब खड़ी शक्कर लेने का ये रीज़न है कि जब मैं खड़ी शक्कर लेती हूँ तो ये गर्माहट से थोड़ी सी पिघल जाती है और थोड़ा सा ये क्रंची रह जाता है, तो इससे टेस्ट बहुत बड़ा, बहुत ही बढ़िया आते हैं। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए, बढ़िया सा atte ki panjiri हो गई है रेडी। और कृष्ण भगवान का जब भी आप प्रसाद बनाते हो तो बिना तुलसी के पत्ते के वो प्रसाद कंप्लीट नहीं होता है। तो सबसे मोस्ट है तुलसी जी के पत्ते जो मैं इसमें डाल रही हूँ। और यहाँ पर मेरी हो गई है आटे पंजीरी रेडी। अब मैं इसे एक बर्तन पर निकाल लेती हूँ। तो बढ़िया सी atte ki panjiri रेडी हो गई है। तो आप इसे वीडियो को देखिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आपको बहुत बहुत बधाई हो जन्माष्टमी की। Thank you.